बच्चों, Sainik School में एडमिशन के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए और उनकी सारी डिटेल्स इस वीडियो के अंदर में आपको मिलने वाली है। अगर आप Sainik School में एडमिशन चाहते हैं तो इस वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो थोड़ी सी लंबी है तो थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा। वीडियो को पॉज करके एक पेन और एक पेपर ले आइए ताकि आप पूरी की पूरी लिस्ट अच्छे से लिख लें कि क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। बाकी डिटेल्स आपको वेबसाइट में भी मिल जाएगा और वीडियो के अंदर तो मैं आपको सिखाई दूंगा कि वेबसाइट पे कहां पर आपको जाके किस तरीके से पीडीएफ और फॉर्मेट वाले जो प्रिंट्स हैं वो निकालने हैं जिसको आप फिलअप करके सबमिट करने वाले हो। तो सारा डिटेल आपको इस वीडियो के अंदर में मिलेगा। Welcome to Edumansion, मेरा नाम है श्रेष्ठ गुप्ता और मैं आप लोगों को आज सारे लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स के बारे में बताने वाला हूं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आप कोई सा भी ब्राउजर खोलिए, Google Chrome, Microsoft Edge, Safari, आप जो भी यूज करते हैं, वहां पर आप टाइप करिए Sainik school e counselling. Sainik school e counselling में क्लिक करते ही आपको जो पहला वेबसाइट दिखेगा P E S A dot N C O G dot G O V dot in, इस पर क्लिक करिए। यहां पर देखिए इंटरेस्टिंग बात यह है कि राइट साइड में जो तीन डंडियां दिख रही हैं इस पर क्लिक करिएगा। इसको क्लिक करते ही आपको पांच ऑप्शंस दिखेंगे, home, counselling process, school information, notices and help desk. आपको क्लिक करना है काउंसलिंग प्रोसेस में। काउंसलिंग प्रोसेस में भी दो ऑप्शन मिल रहे हैं, काउंसलिंग शेड्यूल और एक मिल रहा है list of documents. Counselling schedule में वो टाइमिंग और डेट्स बताएगा कि राउंड वन, राउंड टू कब से कब तक चला, उसके बारे में हम इस बार बात नहीं करेंगे, इस पे मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूं, जिस वीडियो के बारे में, जो वीडियो आपको चैनल के अंदर पे मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कोई भी डेटा आपसे कोई भी नॉलेज मिस मत हो, ताकि Sainik School Admission में कोई भी प्रॉब्लम ना आए। यहाँ पर आपको लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स में क्लिक करना है। इसको ओपन करने के बाद कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। इसमें आप नीचे जाइएगा तो यहाँ पर ये जो डेटा लिखा हुआ है इसके बारे में आप खुद से इसको पढ़ के समझ सकते हैं। हालांकि मैं शॉर्ट में आपको बता दूं यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर बस सिंपली बोल रहा है कि आपको नीचे डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दी गई है, उन डॉक्यूमेंट्स को आपको जमा करना है और अगर एडमि अगर ये डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई हो जाते हैं, Sainik School वाले बोलते हैं कि सारा वेरिफिकेशन सही है, तो उसके बाद आपको स्कूल में, अपने जिस भी स्कूल में आप फिफ्थ क्लास में पढ़ रहे हो वहां ट्रांसफर सर्टिफिकेट यानी कि टीसी के लिए अप्लाई करना है। तो यहाँ पर देखिए आप, लिस्ट बहुत लंबी है, इसमें टोटल थर्टीन पॉइंट्स दिए हुए हैं, नहीं फोर्टीन पॉइंट्स दिए हुए हैं। ये सारा फोर्टीन पॉइंट्स मैं आपको समझा देता हूँ। देखिए थोड़ा सा थोड़ा सा कंझट वाला काम है, थोड़ा सा आई I mean mean, थोड़ा हेडेक वाला काम है, बट आपको ये करना पड़ेगा। एक बार आपका एडमिशन हो गया Sainik School में तो काफी ज्यादा चांसेस है कि आपकी लाइफ सेट हो गई, आपकी करियर सेट हो गई। इसलिए थोड़ा सा झेलने वाला काम है, बट पेशेंस रखिए, वीडियो को एंड तक देखिए। अगर वीडियो स्लो लग रहा है तो उसको 1.25 टाइम्स या 1.5 टाइम्स के स्पीड में देख लीजिए, बट वीडियो को पूरा देखिए, ठीक है। सबसे पहला पॉइंट आपको क्या चाहिए, सबसे पहले आपको चाहिए duly signed checklist with undertakings. यहां पर इसका मतलब क्या है, एक बार मैं इसको थोड़ा सा और जूम कर देता हूं, I think this would be better. हाँ, यहाँ पर सबसे पहला जो पॉइंट है duly sign checklist with undertaking, इसका एक फॉर्मेट देखिए यहाँ पर कुछ नहीं, ये सिंपली क्या दिया गया है, एक पीडीएफ एक फॉर्मेट दिया गया है, उस पीडीएफ को आपको प्रिंट करा के उसमें आपको फिलअप करना है और उसको भरना है। मैं पीडीएफ दिखा देता हूँ खोल के कैसा दिखाई देता है। ये पीडीएफ कुछ इस तरीके का है। यहाँ पर आपको पूरे डिटेल्स भरने हैं, आपको फोटो चिपकाना है, यहाँ जो भी डिमांड मांगा है वो डिमांड को आपको यस या नो करके इसमें फिलअप करना है। तो ये सबसे पहला पॉइंट है। इसमें आप बता रहे हो कि भाई कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास हैं और कौन कौन सा आप जमा करने वाले हो और कौन सा आपके पास नहीं है। ये सारा डिटेल इस फर्स्ट वाले पीडीएफ में आपको डालना है। इसको क्लोज कर देते हैं। तो पहले वाले में तो कुछ भी नहीं करना था, पीडीएफ डाउनलोड करके उसको फिलअप करना है, सीधी बात। सेकेंड जो पूछ, सेकेंड जो पॉइंट दिया है इसमें, सेकेंड डॉक्यूमेंट कह रहा है प्रोविजनल एडमिशन लेटर, जो कि आपको ऑलरेडी मिल चुका है, जिसके लिए मैं डिटेल वीडियो पहले भी बना चुका हूं, जिसकी वीडियो आपको चैनल के अंदर मिल जाएगी, जिस वीडियो में मैंने आपको बताया था कि किस तरीके से आपको अपना रिजल्ट देखना है और कैसे आपको, मैंने इससे पहले जो वीडियो है ना, उस वीडियो को आप यहाँ कहीं देखिए आई बटन पे आपको उसका लिंक भी मिल जाएगा, और अगर नहीं भी मिलता है तो आप सिंपली चैनल के अंदर जाइए, वहां पर लिखा हुआ मिलेगा important instructions for Sainik school admission, इस तरीके का कोई टॉपिक है, उस पर खोलिएगा तो वहां पर आपको दिखेगा कि किस तरीके से प्रोविजनल अलॉटमेंट लेटर आपको डाउनलोड करना है। मैं अभी फिलहाल आम भाषा में बता दूं तो आपको क्या करना है, सिंपली आप अपने, आपने अपना रिजल्ट देखा था साइन इन करके, साइन इन आपने किया, आपने अपना रिजल्ट देखा, रिजल्ट के बाद जो आपने प्रिंट निकाला होगा डिटेल्स, उसी को अपन बोलते हैं प्रोविजनल एडमिशन लेटर। ये आपको प्रिंट करके लेके जाना है, वो जमा करना है। उसके बाद आपको एडमिट कार्ड और स्कोर कार्ड आपको चाहिए। स्कोर कार्ड तो अभी रिसेंट में आपने डाउनलोड किया तो आपके पास होगा, एडमिट कार्ड कई लोगों का गुम हो गया होगा, तो उसके लिए सिंपल प्रोसेस है, आपको कुछ नहीं करना है। नया टैब खोलिए, सर्च करिए A I S S double E dot N T A dot N I C dot in, ये सर्च करिए और एंटर मारिए, ये वाला वेबसाइट खुलेगा। इस वेबसाइट पे आप जाइए, नीचे लास्ट में एकदम नीचे जाइएगा तो आपको यहाँ पर देखिए ए I S S C का एडमिट कार्ड भी मिल जाएगा और स्कोर कार्ड भी मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप क्लिक करके अपना डिटेल्स डालिएगा, इसको क्लिक करने पे ये ओपन होगा। यहाँ पर अपना application number, date of birth, security pin डाल के आप अपना एडमिट कार्ड भी निकाल सकते हैं, साथ ही साथ में आप यहाँ पर से अपना स्कोर कार्ड भी निकाल सकते हैं। तो यहाँ पर से फोर, चार पॉइंट्स आपको समझ आ गए टोटल लिस्ट ऑफ डॉक्यूमेंट्स में, ये आसान आसान थे। उसके बाद फिफ्थ वाला भी काफी आसान है। इसमें क्या करना है, स्टूडेंट जिसका सिलेक्शन हुआ है प्लस उसके फादर प्लस उसके मदर, इनका आप लोगों को एक आईडी कार्ड प्रेजेंट करना पड़ेगा। वो आधार कार्ड रखोगे तो ज्यादा बेटर है, आधार कार्ड नहीं भी है तो वोटर आईडी कार्ड या किसी और फोटो वाली आईडी कार्ड से काम चलाने से काम चल जाएगा। अगर स्टूडेंट की बात करें, स्टूडेंट के पास आधार कार्ड नहीं है तो कोशिश करो बनवाने का, अगर नहीं भी बन पाता है टाइम पे तो आप अपने स्कूल का आईडी कार्ड लेके जाओ जहां पर आपकी फोटो उसमें होनी चाहिए, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पर अगर सिक्स नंबर पे आए हम लोग तो मेडिकल फिटनेस रिपोर्ट की बात की गई है। ये जो मेडिकल फिटनेस रिपोर्ट है ये आपको मिलने वाला है कहाँ से, ये मिलेगा जहाँ पर आप मेडिकल टेस्ट शो करने वाले हो, यानी कि ये अभी आपके पास नहीं है। इसका मैं पीडीएफ आपको दिखाऊँगा कैसा दिखता है, पर वो अभी आपके पास फिलहाल नहीं है। वो आपको मिलेगा जब आप रिपोर्ट करने जाओगे मेडिकल टेस्ट के लिए, जो Sainik School वाले जब टाइम देके बुलाएँगे आपको। एक यहाँ पर लिखा भी हुआ है as per the format provided by Sainik school society. तो फॉर्मेट कैसा है यहाँ पर मैं डाउनलोड करके दिखा देता हूँ पीडीएफ। ये कुछ इस तरीके का फॉर्मेट आपको दिखाई देगा, Sainik School सोसाइटी के साइड से है ये। यहाँ आपका फोटो लगेगा और ये पूरे डिटेल्स आपको डालने हैं। यहाँ पर अपना एज डालना है, अपना परमानेंट एड्रेस, यहाँ पर ये डिजीज वगैरह फैमिली के बारे में डालना है कि किसी में आपके फैमिली में किसी को टीबी था क्या, डायबिटीज था क्या, हेमोफीलिया था, मेंटल डिजीज था, हार्ट डिजीज था, ये सारा डिटेल्स आपको फिलअप करना है और ये फिलअप करके आपको जमा करना है एडमिशन के टाइम पे। आपको ये सारा का सारा डेटा, बहुत सारा डेटा है, आई मीन आप किसी डॉक्टर के पास चले जाना या किसी और किसी भी मेडिकल एक्सपर्ट से ये फिलअप करा लेना। आप खुद करने बैठोगे तो आप शायद अच्छे से नहीं कर पाओगे। जो डॉक्टर्स होते हैं ना वो सरकारी हॉस्पिटल में आप चले जाओ या प्राइवेट में भी चले जाओ, जहाँ पर भी आपको जान पहचान मिल जाए जाओ। थोड़ी बहुत फीस भी ले सकते हैं, जैसे गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाओगे तो बेटर है, वहाँ पर किसी भी एक डॉक्टर को पकड़ो जो फ्री बैठा हुआ है, उसको सौ रुपये दो सौ रुपये कुछ दे देना और उसको बोलना कि भाई ये फिलअप करने में मदद कर दे, वो कर देंगे, ठीक है। तो ये आप फिलअप कर लेना आराम से, लंबा है मैं जान रहा हूँ, बहुत ज़्यादा झंझट वाला फीलिंग आएगा, but you have to read it all. इस पे मैं एक अलग वीडियो बना दूँगा जिस पे अपन डिटेल पे इस पे देख लेंगे कि भैया इसका मतलब क्या है, इतने सारे पेजेस हैं, इतनी सारी अंग्रेजी की शब्द, इतने सारे बायोलॉजी के डॉक्टर वाले शब्द लिखे हुए हैं, इसका सारा मतलब क्या है, ये सारा डिस्कशन अपन किसी और वीडियो पे कर लेंगे। फिलहाल वापस से आते हैं अपन दूसरे डॉक्यूमेंट्स के ऊपर में। ये मेडिकल कंप्लीट होने के बाद क्या करना है आपको, एक और डॉक्यूमेंट है सेवन नंबर पे जो कि है बर्थ सर्टिफिकेट। तो बर्थ सर्टिफिकेट जो है वो आपको अपने हॉस्पिटल से मिल जाएगा। उस हॉस्पिटल से आई थिंक आपने ऑलरेडी निकाल रखा होगा बर्थ सर्टिफिकेट, क्योंकि एडमिशन के सॉरी एप्लीकेशन फॉर्म जब आपने भरा था अक्टूबर या नवंबर में, उस टाइम पे ये मांगा था आपसे बर्थ सर्टिफिकेट, तो आई थिंक वो तो आपके पास ऑलरेडी होगा। उसके अलावा एट्थ नंबर पे जो दिया है वो दिया हुआ है स्टडी सर्टिफिकेट आपको लाना है। स्टडी सर्टिफिकेट क्या होता है शायद आपको नहीं पता होगा, यहाँ पर मैं इसका फॉर्मेट दिखा दे रहा हूँ, उसके बाद आपको समझ आ जाएगा क्या है ये। देखिए यहाँ पर स्टडी सर्टिफिकेट में आपको अपने डिटेल्स भरने हैं और सब कुछ भरने के बाद लास्ट में कुछ नहीं करना है, लास्ट में बस यहाँ पर प्रिंसिपल या हेडमास्टर से आपको सील के साथ सिग्नेचर कराना है। यहाँ पर ये देख रहे हैं आप, जी हाँ, ये क्लास सिक्स के लिए, नीचे क्लास नाइन्थ के लिए दिया है। ये सेकंड वाला पेज आपको नहीं भरना अगर क्लास सिक्स में हो आप तो, और अगर क्लास नाइन्थ में हो तो क्लास नाइन्थ वाला भर देना। तो ये जो स्टडी सर्टिफिकेट है इसमें कुछ ज़्यादा नहीं भरना, आपको डिटेल्स थोड़े से भरने, ईमेल आईडी, फोन नंबर और आपका ये year of joining and all, ये सब चीज़ें भरनी है और प्रिंसिपल के साइन करा के लेके जाने हैं। उसके बाद फिर नेक्स्ट डॉक्यूमेंट आता है ये सारे डॉक्यूमेंट्स आप लिखते जा रहे हो आई होप अगर नहीं भी लिख रहे हो तो बैक करके एक बार ना प्रॉपर एक लिस्ट बना के लिख लो ताकि आपको डाउट ना रहे। मैं कोशिश करूंगा कि मेरे को टाइम मिलता है तो मैं एक प्रॉपर लिस्ट बना के, वीडियो बना के आपको डाल दूं कि आप, आप स्क्रीनशॉट ले सको उसका। बट फिलहाल अभी मेरे पास स्क्रीनशॉट लेने के लिए मैंने टाइप करके नहीं रखा हुआ है, तो आप अभी वीडियो के हिसाब से देखो और इसमें पूरा लिस्ट बनाते जाओ। अभी तक जितने भी हुए हैं आई थिंक सारा समझ आया होगा, नहीं भी आया तो बैक कर करके एक बार देख लेना। अभी नाइन्थ नंबर पे बोल रहा है ये certificate of category, category certificate आपको डालना है अगर आप एस टी, एस सी या फिर ओबीसी हो। ओबीसी में भी दो टाइप के ओबीसी होते हैं, एक एनसीएल ओबीसी होता है यानी कि नॉन क्रीमी लेयर, और एक सीएल होता है क्रीमी लेयर। तो ओबीसी सीएल जो है उनको उनको सर्टिफिकेट नहीं देना है क्योंकि उनको रिजर्वेशन नहीं मिलेगा, लेकिन ओबीसी एनसीएल जो है नॉन क्रीमी लेयर वाले उनको मिलेगा। तो इन तीनों को कैटेगरी सर्टिफिकेट शो करना है, S T, S C and OBC को। इसके लिए डॉक, इसके लिए आप देखो फॉर्मेट देखो कहाँ से दिया हुआ है, ये फॉर्मेट आप देख सकते हो यहाँ पर, ये इस फॉर्मेट में आपको जमा करना है। आपके पास खुद का सर्टिफिकेट होगा मैं मान रहा हूं, पर वो किसी और फॉर्मेट में होगा, आपको इस फॉर्मेट में भरना है और यहाँ पर आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या फिर डिप्टी कमिश्नर से साइन करवा के लाना है। तो थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग वाला चीज है, तो ये आप जैसे ही आपको मौका मिले जल्द से जल्द करवाइए इसको भर के, ठीक है। और फिर उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट, डोमिसाइल या रेसिडेंस सर्टिफिकेट, यानी कि आप जहाँ के रहने वाले हैं वहाँ का सर्टिफिकेट आपको शो करना है। तो ये तो इसमें कुछ फॉर्मेट दिया नहीं है, जो आपके पास ऑलरेडी है उसी ओरिजिनल डॉक्यूमेंट को आपको वहां पर शो करना है। उसके बाद इलेवन नंबर पे आता है certificate of service signed by CO of unit. ये उनके लिए है जिनके पेरेंट्स डिफेंस कैटेगरी में है, उनके, उनको, उनके लिए फॉर्मेट दिया गया है डिफेंस कैटेगरी वालों के लिए। यहाँ पर आप अपने सीओ के पास जाएं, अपने सीओ से आप भरवा सकते हैं, हालांकि ये फॉर्म आप खुद ही भर लेना, बाकी उससे साइन करवाने खाली है ना। ये देखो signature of the competent authority with appointment stamp, तो ये यहाँ पर से आपको, ये उनके लिए जिनके पेरेंट्स मिलिट्री में है, अदरवाइज नॉर्मल जिनके हैं उनको ये भरने की जरूरत नहीं है। तो इलेवेंथ वाला आप इग्नोर कर सकते हो। ट्वेल्थ वाला सबके लिए कॉमन है जो कि है इनकम सर्टिफिकेट। इनकम सर्टिफिकेट में आपको सारी फैमिली का इनकम शो करना है कि भैया फैमिली में टोटल इनकम कितना आता है, मम्मी पापा सबका टोटल मिला के। और ये इनकम जो है ये पिछले साल का, यानी कि 2022, 2022 में अप्रैल 2022 के बाद जो इनकम सर्टिफिकेट आपका बना है वो आपको जमा करना है, ना कि इस साल का। इस साल का बनेगा कब? अप्रैल के, अप्रैल के बाद बनेगा। अप्रैल तो अभी आया नहीं है, इसीलिए आपको कौन सा जमा करना है? आपको जमा करना है पिछले साल वाला, यानी कि 2022 अप्रैल के बाद से जो आपने इनकम सर्टिफिकेट बनवाया होगा। यहाँ पर देखिए ईयर 2021-22 के लिए इसका फॉर्मेट जो है, ये फॉर्मेट यहाँ पर दिया हुआ है, इस फॉर्मेट में आपको लिख के जमा करना है। यहाँ पर देखिए ये रहा name of candidate, mother's name, ये एनुअल फैमिली इनकम यहाँ पर रुपीज में लिखना है, आपका एनुअल इनकम। यहाँ पर एक चीज इंपॉर्टेंट है कि इसमें पटवारी जो है, पटवारी का आपको यूज करना पड़ेगा, पटवारी का इनकम सर्टिफिकेट पटवारी या फिर तहसीलदार से आपको निकलवाना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए सिग्नेचर ऑफ तहसीलदार इंपॉर्टेंट है, तो आपको तहसीलदार के पास जाके यहाँ पर सिग्नेचर भी करवाना पड़ेगा कि आप जो बता रहे हो कि आपकी एनुअल इनकम है वो एक्चुअल में सच है या गलत है। ये तहसीलदार सिग्नेचर करके वेरीफाई करेगा कि हाँ ठीक है, आप जो बोल रहे हो सही बोल रहे हो। तो तहसीलदार के पास भी जाना पड़ रहा है आपको, प्लस आपको मजिस्ट्रेट के पास भी जाना पड़ेगा। तहसीलदार के लिए, तहसीलदार के पास आप जाओगे ये इनकम सर्टिफिकेट बनाने के लिए, और आप जाओगे आपके किसके पास, मजिस्ट्रेट के पास जाओगे, किसके लिए आप जाओगे ये कैटेगरी सर्टिफिकेट बनाने के लिए, ठीक है। तो कैटेगरी सर्टिफिकेट के लिए आप मजिस्ट्रेट के पास जाओगे, साथ ही साथ में इनकम सर्टिफिकेट के लिए आप जाने वाले हो सिंपली तहसीलदार के पास। ये सारा डेटा आपको समझ आ चुका होगा। तो फिर अपन थर्टीन और फोर्टीन पे आते हैं जो बहुत ईजी है। थर्टीन में क्या लिखा है, पासपोर्ट साइज फोटो चाहिए आपको पांच, तो पांच पासपोर्ट साइज फोटो रख लीजिए अपना स्टूडेंट का, और फैमिली का फोटोग्राफ चाहिए जिसमें पेरेंट्स और स्टूडेंट एक साथ हो, ठीक है। तो पेरेंट्स अलोंग विद चिल्ड्रन, तो पापा मम्मी साथ में बच्चा, इनके दो फोटो चाहिए अपने को, पोस्ट कार्ड साइज, पासपोर्ट नहीं पोस्ट कार्ड बड़ा साइज में, ठीक है। तो पोस्ट कार्ड साइज अगर आपको नहीं पता क्या होता है तो आप यहाँ पर गूगल करके आप करोगे तो आपको पता चल जाएगा, या आप दुकान में चले जाना जहां पर फोटो खिंचवाते हैं वो आपको करके दे देंगे। उसके बाद लास्ट में ही आता है एडॉप्शन डीड। ये उन्हीं लोगों के लिए है जिसमें जो स्टूडेंट है वो खुद का बच्चा नहीं है, वो एडॉप्टेड बच्चा है, तो उसके लिए ये, ये वाला सर्टिफिकेट भी शो करना पड़ेगा, अदरवाइज आप इसको इग्नोर कर सकते हो। तो जितने भी डॉक्यूमेंट्स इनके बारे में सारा डिटेल्स मैंने आपको बता दिया है। इसके अलावा और भी कोई डॉक्यूमेंट्स अगर के बारे में अगर कोई भी नया डेटा आता है तो मैं आपको बता दूंगा मैं। साथ ही साथ में जो फीस वगैरह है वो फीस वगैरह इकट्ठा भी से करना शुरू कर दीजिए, क्योंकि एडमिशन के टाइम पे आपको फीस जल्दी से जल्दी जमा करनी पड़ेगी। तो फीस फिर अचानक से एक डेढ़ लाख रुपए की फीस कम नहीं होती है, तो वो अचानक से इकट्ठा करना मुश्किल हो जाता है। तो अभी से आप फीस जमा करने का सोच लीजिए। हालांकि इंस्टॉलमेंट में भी आप जमा कर सकते हैं, बट मैं कहूंगा कि पूरा फीस ही एक साथ जमा करके फ्री हो जाइए, वो इकट्ठा करके उसमें काम चला लीजिए, ठीक है। तो I think कि अभी तक मैं सारा डिटेल आपको समझ आ जाए आ गया होगा। वीडियो काफी लंबी बन चुकी है, I think thirteen fourteen minutes की हो चुकी है। थोड़ा मुश्किल था, थोड़ा मतलब लाइक टाइम कंज्यूमिंग था, बट I hope आपको सब कुछ समझ आया होगा। अगर किसी भी चीज में डाउट है प्लीज चैट में कमेंट में डालिए मैसेज, मैं रिप्लाई करता हूं। आपने देखा होगा मैं ऑलमोस्ट हर कमेंट का रिप्लाई करता हूं। अगर नहीं भी हो पाता है कमेंट में रिप्लाई तो भाई साहब मेरे नंबर पे मेरे को WhatsApp करो, मेरा नंबर आपको मेरे WhatsApp ग्रुप में मिलेगा। WhatsApp ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है और Telegram Group का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहां पर जाके क्लिक करिए, ग्रुप को ज्वाइन करिए, कोई भी डेटा आपसे मिस नहीं होगा। WhatsApp ग्रुप में जाके आप मेरे नंबर में मेरे को पर्सनली टेक्स्ट भी कर सकते हैं, मैसेज भी कर सकते हैं WhatsApp पे किसी भी डाउट्स के रिगार्डिंग, अगर मैं फोन नहीं उठा पाया तो। I think इतना इनफ है आज के लिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, देखते रहिए श्रेष्ठ सर की क्लास। टाटा, बाय बाय, जय हिंद।